दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं free boring योजना के बारे में। अगर आप लोग भी उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं, क्योंकि ये योजना खासकर यूपी के मुख्यमंत्री जी द्वारा चलाई जाती है। और इसी के साथ यहाँ पर जितने भी किसान लोग हैं, सिर्फ किसान लोग ही इस योजना का लाभ ले सकते हैं। इस योजना के अंतर्गत अगर आप लोग अपने खेतों में बोरिंग को करवाना चाहते हैं तो आपको गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पर 50% तक का अनुदान दिया जाता है। अब यहाँ पर कई कैटेगरी की बोरिंग होती हैं, जैसे कि आप यहाँ पर अभी देख सकते हो। टोटल आप लोगों को इस योजना के अंतर्गत पांच कैटेगरी की बोरिंग देखने को मिलेंगी, जिसमें यहाँ पर गहरे नलकूप के लिए आप बोरिंग करवा सकते हैं, उथले नलकूप, मध्य गहरे नलकूप, इसी के साथ यहाँ पर दो कैटेगरी और दी गई हैं। तो आप लोग जिस भी कैटेगरी के लिए अप्लाई करेंगे आप लोगों को उसी हिसाब से यहाँ पर अनुदान दिया जाएगा। और आप लोगों को किस तरह से ऑनलाइन ही घर बैठे इस योजना के अंतर्गत अप्लाई करना है, तो कंप्लीट जानकारी के लिए आप लोगों को इस वीडियो को एंड तक देखना है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर भी कर देना, जिससे कि उन लोगों को भी इस योजना के बारे में पता चल सके। तो चलिए शुरू करते हैं।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे। और दोस्तों, इस योजना को मुख्यमंत्री लघु सिंचाई योजना भी कहते हैं, जो कि खासकर यूपी के मुख्यमंत्री द्वारा इस योजना को लॉन्च किया गया है। अब हम इस योजना के बारे में और भी जानकारी आपको दे देते हैं, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। और भी अगर आप लोग जानकारी को पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर रीड कर सकते हैं। और इसके बाद मैंने जैसे कि आप लोगों को अलग अलग कैटेगरी के बारे में बताया है तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा गहरे नलकूप, ब्लास्ट नलकूप, पंप सेट, वाटर रैंक, हौज नलकूप, इसके बाद उथले नलकूप और मध्य गहरे नलकूप। अब आप लोग अपने खेत में जिस भी प्रकार की बोरिंग को करवाना चाहते हैं आपको उसकी डिटेल को यहाँ से देख लेना है। तो जैसे कि हम यहाँ पर गहरे नलकूप वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। इसमें आप लोगों को गहरे नलकूप और उथले नलकूप या फिर जिस भी तरह की आप लोग अपने खेत में बोरिंग करवाना चाहते हैं सबके बारे में डिटेल से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सामान्य जाति के लघु एवं सीमांत कृषकों को कितना अनुदान दिया जाएगा। यहाँ पर आप लोगों की जाति वाइज कैटेगरी दी गई है कि आप अगर सामान्य जाति से हैं तो आपको कितना अनुदान दिया जाएगा, अगर आप अनुसूचित या फिर जनजाति से हैं तो कितना अनुदान दिया जाएगा, उसी तरह से अलग अलग दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम सामान्य जाति के बारे में बात कर लेते हैं। जो भी सामान्य लोग हैं वो लोग अगर अपने खेत में उथले नलकूप को लगवाते हैं तो उनको यहाँ पर पाँच हजार रुपये से लेकर के सात हजार रुपये तक की धनराशि दी जाएगी। इसी के साथ यहाँ पर जो भी अनुसूचित जनजाति के लोग हैं उन लोगों को यहाँ पर अधिकतम दस हजार रुपये निर्धारित किए गए हैं। और इसी के साथ और भी डिटेल है आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये तो बात हो गई उथली बोरिंग के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं कि जो मध्य गहरे नलकूप हैं उसमें आप लोगों को ये अनुदान कितना दिया जाएगा। तो हम मध्य गहरे नलकूप योजना वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको उसकी डिटेल देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मध्य गहरे नलकूप का निर्माण कराए जाने पर नलकूप लागत का 50% अथवा अधिकतम पचहत्तर हजार रुपये अनुदान अनुमान। यानी कि आप लोग जो भी मध्यम गहरे नलकूप का निर्माण करवाते हैं तो उसमें आपका जितना भी खर्चा आता है उसका 50% आपका अनुदान दिया जाएगा, या फिर आप लोगों को यहाँ पर पचहत्तर हजार रुपये का अनुदान दिया जाएगा। दोनों में से एक अनुदान दिया जाएगा। ये बात हो गई मध्यम गहरे नलकूप के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं गहरे नलकूप के बारे में। अगर दोस्तों आप लोग अपने खेत में गहरे नलकूप की बोरिंग करवाते हैं तो आप लोगों को उसका जो योगदान है वो भी बढ़ा के दिया जाएगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, वर्तमान में इस पर लागत का 50% अथवा 1 लाख रुपए जो भी कम हो का अनुदान अनुमन्य है। यानी कि आप लोग जो भी बोरिंग कराएंगे गहरे नलकूप की, या तो उसका जितनी भी लागत लगती है उसका 50% अनुदान दिया जाएगा, या फिर आप लोगों को यहाँ पर 1 लाख रुपए तक का अनुदान दिया जाएगा। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को उथले, मध्य गहरे और गहरे नलकूप बोरिंग के बारे में बता दिया है कि कितना कितना अनुदान किसे किसे दिया जाएगा। और अगर आप लोग इसे डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर भी जानकारी दी गई है, और इसी के साथ यहाँ पर कुछ पीडीएफ वगैरह भी जो शासन की तरफ से दिए हैं वो भी आप यहाँ पर डाउनलोड करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं कि इस योजना के अंतर्गत आप लोगों को ऑनलाइन अप्लाई किस प्रकार से करना है। तो इसके लिए आपको दोबारा से इस वाले पेज पर आ जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आवेदन करें। तो आपको यहाँ पर आवेदन करें वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, या फिर आप लोगों को यहाँ पर महत्वपूर्ण लिंक्स के जस्ट नीचे भी आवेदन करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद आप लोगों के सामने कुछ इस तरह से इसमें ऑनलाइन ही अप्लाई करने का फॉर्म आ जाएगा। लेकिन सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पर आपको आवेदक का नाम एंटर करना है, आप लोग जिसके भी नाम से इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर आधार नंबर को एंटर करना है, यहाँ पर मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी है तो डाल सकते हैं। अब आपको यहाँ पर पासवर्ड को क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। दोबारा से पासवर्ड को यहाँ पर क्रिएट करेंगे और इसके बाद आपको अपनी जन्मतिथि को इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद एक कैप्चा कोड देखने को मिल जाएगा। इस कैप्चा को सेम टू सेम इस वाले बॉक्स में फिल करना है। और सभी कुछ डिटेल को फिल करने के बाद खाता बनाए वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हो अकाउंट क्रिएटेड सक्सेसफुली। इसके बाद आपको फिल फॉर्म वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन करते समय जो भी डिटेल दी थी उसमें से कुछ डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पर आपको योजना का नाम सेलेक्ट करना है, जिसके लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसमें पांच कैटेगरी दी गई हैं तो पांचों कैटेगरी आ जाएंगी। अब आपको अपनी आवश्यकता के अनुसार यहाँ पर कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना है कि आप अपने खेत में किस प्रकार की बोरिंग को कराना चाहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर मध्य गहरे नलकूप वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं।
इसके बाद यहाँ पर आपको अपने पिता या फिर पति के नाम को टाइप करना है। यहाँ से आपको अपनी जाति का नाम सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको यहाँ पर लिंक सिलेक्ट कर लेना है। Aadhaar number, mobile number, date of birth आपकी पहले से ही फिल रहेगी। और इसके बाद आपको यहाँ पर या तो अपने राशन कार्ड नंबर को एंटर करना है या फिर आपको अपनी फैमिली आईडी को एंटर कर देना है। और इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आना है। अब आपको यहाँ पर पत्राचार का विवरण देना है, जिसमें कि आपको यहाँ पर ग्राम, डाक और तहसील का नाम एंटर कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम फिल करना है। यहाँ पर आप लोगों को अपने स्टेट का नाम फिल कर देना है। अब आपको यहाँ पर नलकूप स्थल का विवरण देना है, यानी कि आप लोग जहाँ कहीं पर भी नलकूप को लगवाना चाहते हैं तो उसका एड्रेस क्या है वो आपको यहाँ पर फिल करना है। सबसे पहले तो आपको यहाँ से अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको यहाँ से अपनी तहसील का नाम सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ से अपने ब्लॉक का नाम सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ से अपनी ग्राम पंचायत का नाम सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको राजस्व ग्राम का नाम सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर न्याय पंचायत का नाम टाइप करेंगे, यहाँ पर मजरा का नाम टाइप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको खसरा संख्या टाइप करना है। आप लोग अगर चाहो तो न्याय पंचायत और मजरा का नाम छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि जहाँ कहीं पर भी रेड कलर का जो स्टार लगा हुआ है ये आप लोगों को जरूर ही फिल करना है। आपका जो खेत है तो उसकी जब आप खतौनी निकलवाएंगे तो उसमें एक खसरा संख्या दी हुई रहती है, उसी संख्या को यहाँ पर टाइप कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट्स को भी अपलोड करना पड़ेगा, जिसमें कि सबसे पहला डॉक्यूमेंट है आपका खसरा या फिर खतौनी, तो ये आप लोग ऑनलाइन ही निकाल सकते हैं और इसकी एक फोटोकॉपी को अपलोड कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर लाभार्थी का फोटो अपलोड करना है, यानी कि आप लोग जिस भी व्यक्ति के नाम से इस योजना में आवेदन कर रहे हैं उसका फोटो अपलोड करेंगे। और साइज का आपको विशेष ध्यान रखना है, जो भी आप खतौनी का फोटो अपलोड करेंगे तो इसका साइज मैक्सिमम 200 के बी होना चाहिए। इसी के साथ जो फोटो अपलोड करेंगे इसका साइज मैक्सिमम 100 के बी होना चाहिए। तो यहाँ पर आप लोगों को देख लेना है, इसी प्रकार से फोटो अपलोड करने हैं। अब आपको यहाँ पर अपने आधार कार्ड की एक फोटो कॉपी को अपलोड करना है और इसी के साथ आप लोगों को यहाँ पर अपने सिग्नेचर की एक फोटो अपलोड कर देना है। डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद कुछ नीचे की साइड में आएंगे। अब आपको यहाँ पर अपनी बैंक का विवरण देना पड़ेगा, जिसमें कि सबसे पहले यहाँ से आपको अपनी बैंक का नाम सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको यहाँ पर उस बैंक का आईएफएससी कोड एंटर करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने बैंक अकाउंट संख्या यानी कि अकाउंट नंबर को टाइप करना है और यहाँ पर आपको अपनी बैंक पासबुक की एक फ़ोटो खींच करके अपलोड कर देनी है। यहाँ पर आप लोगों को अन्य विवरण देना है, जिसमें कि आपको सबसे पहले तो सिंचाई हेतु उपलब्ध कुल भूमि स्वयं की हेक्टेयर में टाइप कर देनी है, यानी कि आप लोगों के पास में सिंचाई के लिए अपनी कितनी ज़मीन है वो आपको यहाँ पर हेक्टेयर में टाइप कर देना है, बीघा में आपको टाइप नहीं करना है। आप लोगों को गूगल पे जा करके जितने भी बीघा है उसे सबसे पहले हेक्टेयर में कन्वर्ट कर लेना है, या फिर आप जो भी खसरा खतौनी निकालेंगे उसमें भी आपकी जो ज़मीन है वह हेक्टेयर में लिखी हुई रहती है, तो उसमें देख करके भी आप लोग यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा सिंचाई हेतु उपलब्ध कुल भूमि अन्य की, यानी कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो दूसरों की भी खेती में सिंचाई करना चाहते हैं, तो यहाँ पर जो अन्य भूमि है उसको मिला करके आपकी कुल भूमि कितनी है वो आपको हेक्टेयर में यहाँ पर टाइप कर देना है।
इसके बाद आपको यहाँ पर किसान की श्रेणी को सिलेक्ट कर लेना है कि आप लघु कृषक हैं या फिर सीमांत कृषक हैं या फिर अन्य। इसके बाद बोरिंग से जल निकासी की प्रस्तावित व्यवस्था, यानी कि आप लोग अपनी बोरिंग को किस प्रकार से चलाना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर सोलर समरसेबल पंप सेट से चलाना चाहते हैं या फिर आप लोग विद्युत समरसेबल पंप सेट से चलाना चाहते हैं, तो जिस भी टाइप की आप बोरिंग करवाना चाहते हैं आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर H D P E pipe, जो भी आप लोग पाइप लगवाएंगे तो वो कितनी एम एम का होगा, नब्बे एम एम का होगा या फिर एक सौ दस एम एम का होगा, साढ़े तीन इंच और चार इंच, तो आप जो भी पाइप लगवाना चाहते हैं उसे यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। अब आपको यहाँ पर डीडी चालान नंबर को टाइप करना है। ये ये आपको कहाँ से मिलेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपकी जो भी ब्लॉक है या फिर आप लोगों के जो भी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर सिंचाई विभाग है उसमें जा करके आप लोगों को एक डीडी चालान सर्टिफिकेट को बनवाना पड़ेगा और उसी में आप लोगों का ये डीडी चालान नंबर दिया हुआ रहेगा, तो वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद जिस भी दिन उस सर्टिफिकेट को आप लोग बनवाएंगे तो वो डेट आप लोगों को यहाँ पर फिल करनी है और जो चालान की धनराशि है वो आप लोगों को पंद्रह सौ रुपये देने पड़ेंगे। पंद्रह सौ रुपये में आप लोगों का ये सर्टिफिकेट बनेगा और इसके बाद जो भी आपका सर्टिफिकेट है उसकी एक फ़ोटोकॉपी को यहाँ पर आप लोगों को अपलोड भी करनी पड़ेगी। जब भी आप लोग सिंचाई विभाग में जाएंगे तो वहाँ पर आप लोगों को बताना पड़ेगा कि हमें डीडी चालान को बनवाना है और जो ये फ्री बोरिंग योजना है इसमें ऑनलाइन आवेदन हमें करना है, तो वो आपका ये सर्टिफिकेट बना के दे देंगे और ये जो फीस है ये आप लोगों को देनी पड़ेगी। तो ये इन्फॉर्मेशन को फिलअप कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आना है। अब यहाँ पर आप लोगों को कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं जिन्हें आप लोगों को रीड करके टिक या फिर अनटिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, मैंने लघु सिंचाई विभाग द्वारा संचालित मुख्यमंत्री लघु सिंचाई योजना अंतर्गत मध्य गहरे नलकूप का पूर्व में कोई लाभ नहीं लिया है। यानी कि आप लोग जिस भी योजना के अंतर्गत अप्लाई कर रहे हैं इससे पहले अगर आपने कोई भी लाभ नहीं लिया है तो आपको इस वाले ऑप्शन पर टिक लगाना है। अगर आपको लाभ मिल चुका तो इसे आपको अनटिक कर देना है। इसी तरह से यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं सबको आप लोगों को अच्छी तरह से रीड करना है और इसके बाद आप लोगों को टिक या फिर अनटिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको और भी कुछ नीचे की साइड में आना है। अब आपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड किया होगा सभी डॉक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। सो इस तरह से आप लोग कंप्लीट फॉर्म को फिलअप कर देंगे अच्छी तरह से और इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को दोनों ही ऑप्शन पर चेकआउट करना है और इसके बाद आपको यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका जो फॉर्म है वह सक्सेसफुली यहाँ से सेव हो जाएगा और इसके बाद आपका जो भी फाइनल प्रिंट है वो आप लोगों को निकलवा लेना है। फाइनल प्रिंट आउट को निकलवाने के बाद आप लोगों को अपने ब्लॉक लेवल पर या फिर आप लोगों को अपने डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो भी सिंचाई विभाग ऑफिस है वहां पर इस वाले फॉर्म को जमा करना पड़ेगा। और इस फॉर्म के साथ में ही आपने यहाँ पर जितने भी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड किया है सभी डॉक्यूमेंट्स की एक एक फोटोकॉपी को भी आपको इस फॉर्म के साथ में अटैच करना पड़ेगा और इसके बाद आप लोग वहां पर जमा कर देंगे। फॉर्म को जमा करने के बाद में आपके फॉर्म का वेरिफिकेशन किया जाएगा और अगर आप लोग इस योजना के पात्र होंगे, वेरीफाई होने के बाद में आप लोगों को पता चल जाएगा। अगर आप इसके पात्र होंगे तो आपके फॉर्म को एक्सेप्ट कर लिया जाएगा और फॉर्म को एक्सेप्ट होने के बाद में ही आपको इस योजना का लाभ दिया जाएगा। सो इस तरह से आप लोग मुख्यमंत्री लघु सिंचाई योजना के अंतर्गत ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में मैंने आप लोगों को A to Z complete process बता दिया है, लेकिन इसके अलावा भी आपके मन में कोई भी क्वेश्चन या फिर सवाल है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं।